तो HTML web designing की सीरीज़ में हम लोग सीखेंगे HTML Elements का इस्तेमाल कैसे करते हैं अपनी वेबसाइट के कंटेंट को एक ब्यूटीफुल कंटेंट या एक ब्यूटीफुल पेज को डिज़ाइन करने में। ये जो एलिमेंट्स है ना, अगर इस पर आपको कमांड आ गया तो ऑब्वियसली बहुत अच्छा सा अपने कंटेंट को आप लिख सकते हो, ऑर्गेनाइज कर सकते हो और जैसे भी आप चाहे वो सारे एलिमेंट्स अपना रिप्रेजेंट कर सकते हो। जैसे यहाँ पे एक वेबसाइट का पेज मैंने बनाया है, मैंने एक हेडिंग लिखा हुआ है, एक पैराग्राफ है, यहाँ पे एक लाइन भी है, है ना, ये लाइन आप देख रहे हो। उसके बाद एक और पैराग्राफ है, फिर यहाँ पे है, फिर यहाँ पे, यहाँ पे आप इसको साथ में भी लिख सकते हो। जैसे यहाँ पे कुछ मैंने लिखा हुआ एक साथ है यूआरएल के साथ और ये सारी चीज़ें, और इनके बीच में कोई गैप भी नहीं है, यहाँ पे गैप भी है। तो सब कुछ यहाँ पे हम लोग इस प्रैक्टिकल में देखेंगे HTML Elements का इस्तेमाल करते हुए। अब हालांकि कुछ लोग कह रहे हैं वीडियोज़ बहुत जल्दी जल्दी अपलोड हो रही हैं, तो बेटर है ना आप लोगों को जल्दी जल्दी नहीं पढ़ना है, आप लोग एक एक लेक्चर को अपना देख कर पढ़ेंगे, राइट। तो चलिए यहाँ पे बात करते हैं HTML Elements को लेकर। So HTML Elements are the building blocks of a web page. हमारे वेब पेज के ब्लॉक्स को बिल्ड करने में हेल्प करता है। ये रिप्रेजेंट करता है डिफरेंट डिफरेंट वेब पेज के पार्ट को, जैसे हेडिंग के पार्ट को, पैराग्राफ के पार्ट को। जैसे यहाँ पे आप देख रहे हो ना, हेडिंग भी है, पैराग्राफ भी है, लिंक्स भी है, उसके साथ कुछ इनलाइन टैग्स और भी इंफॉर्मेशन है। तो इमेजेज भी हो सकता है, लिंक्स भी हो सकता है, जो कि मैंने इमेजेस, लिंक्स सब बना रखा है। टेबल्स वगैरह भी आप इसमें ऐड कर सकते हो और भी बहुत सारी चीज़ें होती हैं। HTML Elements are written as a tags in the HTML code. HTML Elements को एज अ टैग आप अपने HTML code के अंदर या प्रोग्राम के अंदर लिखते हो, यूज़ करते हो। Each element has an opening tag. हर एक एलिमेंट के साथ उसका एक ओपनिंग टैग होता है, कंटेंट आर एट्रीब्यूट होता है एंड क्लोजिंग टैग होता है। Opening tags indicate the start of an element. Opening tag जो होता है ना, वो उस एलिमेंट का स्टार्ट टैग होता है। फॉर एग्जांपल के लिए हम यहाँ पे कोड पे आ जाएं और यहाँ पे मैंने ये पूरा का पूरा एक टाइटल के अंदर कुछ कंटेंट भी या मैटर भी लिखा हुआ है, तो ये पूरा का पूरा जो कहलाएगा ये हमारा एक एलिमेंट का पार्ट हो जाएगा। ये हमारा टैग से स्टार्ट हो रहा है, ओपनिंग टैग से, क्लोजिंग टैग इसका सेम यहाँ पे आप देख रहे हो, और इसके अंदर कंटेंट भी हमें देखने को मिल जा रहा है, राइट। तो ये कंप्लीट हमारा एक एलिमेंट का पार्ट हो जाएगा। इवन then अभी जो भी हमारे ओपनिंग और क्लोजिंग टैग है उनके बीच में जो मैटर है ये पूरा लेकर हमारा एक, अगर यहाँ से यहाँ तक देखा जाए तो एक मतलब एलिमेंट्स का पार्ट है ये, हेड के अंदर ये सारी चीज़ें आ रही हैं, राइट। तो इस तरीके से हम लोग इसको समझ सकते हैं। अब बात होती है यहाँ पे elements provide structure and semantic meaning to the web page content. ये पूरा का पूरा एक हमारे वेब पेज के स्ट्रक्चर को डिफाइन करता है कि कैसे हमारे वेब पर, वेब पेज पर स्ट्रक्चर दिखे, कैसे कंटेंट दिखे, है ना। लाइन ब्रेक करके होनी चाहिए या सेकंड मैसेज जो है, मान लिया कि ये लाइन है, इसके साथ मुझे इस लाइन को भी यहीं पे लिखना था, ये सब कुछ ऑर्गेनाइज करने का काम हम एलिमेंट्स के थ्रू कराते हैं।
तो इसके लिए हम लोग अगर यहाँ पे देखें तो डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के एलिमेंट होते हैं। हेडिंग में होता है एच वन से लेके एच सिक्स तक, ये सभी हमारे क्या होते हैं, different level of heading elements कहलाते हैं। एच वन जो होता है सबसे हाईएस्ट लेवल होता है हेडिंग का, और इसमें मैंने एच वन का हेडिंग अगर दिया है तो इतना बड़ा आएगा हेडिंग। इससे छोटा बनाना है तो एच टू, इससे छोटा बनाना है तो एच थ्री, इससे छोटा बनाना है तो H four, H five, H six, ऐसे आप बना सकते हो। पैराग्राफ भी यहाँ पे होता है, use to create a block or text or paragraph. तो ब्लॉक एलिमेंट भी हमारा होता है जो कि यहाँ पे पैराग्राफ के अंदर आप मेंशन करते हो या पैराग्राफ का इस्तेमाल करते हुए लिखते हो। मैं बताऊंगा कैसे अभी इसको यूज़ करना है। लिंक्स भी हमारा होता है एक एलिमेंट के लिए, इमेज सोर्स भी यहाँ पे है, लिस्ट भी है, फॉर्म भी है, टेबल्स भी है, डिवीज़न भी है, हेड भी है, इनलाइन Elements भी है, ये सारी चीज़ें। तो इनलाइन, डिवीज़न, ये कुछ चीज़ें हम लोग यहाँ पे प्रैक्टिकली देखते हैं कि कैसे इनको इस्तेमाल और यूज़ करते हैं। तो सबसे पहले हम लोगों ने इमेज सोर्स, लिंक और पैराग्राफ, हेडिंग सारे Elements इस्तेमाल किया हुआ कैसे करते हैं। अब बचा हुआ जो Elements है उसको कैसे हम समझते हैं कि हाँ ये Elements का पार्ट है। तो मैंने यहाँ पे दिखाया कि जब भी कोई क्लो, क्लो, ओपनिंग और क्लोजिंग टैग के बीच में मैटर होता है, ये पूरा का पूरा आपका एक Elements का पार्ट है। यहाँ से लेके यहाँ तक का भी एक Elements का पार्ट हो जाएगा, ये हमारा कॉन्टेंट हो जाएगा। ऐसे करके ये सारी चीज़ें होती है। चलो थोड़ा सा इसको प्रैक्टिकली समझते हैं और डिफाइन करते हैं। तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पे देखते हैं वॉइड एलिमेंट के बारे में। वॉइड Elements क्या होते हैं, तो मैं यहाँ पे लिखता हूँ बॉडी के अंदर एक एलिमेंट या एक इंफॉर्मेशन, मतलब जो भी इंफॉर्मेशन हम यहाँ पे लिख सकते हैं। तो मेरा एक हेडिंग हो जाएगा, यहाँ पे मैं यहाँ पे एच फोर लिखता हूँ या सिंपल मैं एच थ्री लिखता हूँ, और एच थ्री के अंदर मुझे कुछ इन्फॉर्मेशन लिखना है लाइक वॉइड Elements. अब ये वॉइड Elements क्या होते हैं ये हम लोग देखेंगे। तो वॉइड Elements के अंदर मैं लिखना चाहता हूँ कि these no any data available on page. जो हमारे वॉइड Elements होते हैं ना, इसमें क्या होता है कि कोई भी तरीके का हमारा वेब पेज के पास इंफॉर्मेशन पास नहीं होता। मीन्स कहने का कि अगर मैं ये बड़ी सी लाइन लिख रहा हूँ और इसके अंदर मैंने ब्रेक लाइन का इस्तेमाल किया या ब्रेक एलिमेंट का इस्तेमाल कर लिया, तो ब्रेक मैंने यहाँ पे लिख दिया और लाइन हमारा ब्रेक हो जाएगा, दूसरे पे चला जाएगा, बट ब्रेक कहीं दिखेगा नहीं। तो ऐसे एलिमेंट जो हम लोग इस्तेमाल भी कर रहे हैं अपने HTML coding में और वो कहीं पे दिख भी नहीं रहा है, तो वो हमारा क्या कहलाएगा, no any data available on web page. वो हमारा एक वॉइड एलिमेंट का पार्ट होगा जो कोई भी डेटा वेब पेज पर अवेलेबल नहीं होने देगा जब भी आप बी आर टैग, है ना, एच आर टैग ऐसे इस्तेमाल करते हैं। तो मान लिया कि ये हेडिंग है और इससे रिलेटेड जो भी हमारा डिटेल है वो तो दिखेगा ही दिखेगा। मैं इसको सेव कर देता हूँ Elements dot H T M L में। तो वेब पेज पर आना है और ये Elements को मैंने ओपन किया। तो अब यहाँ पे आप देख सकते हो हमारा एक वॉइड एलिमेंट, एक, एक छोटा सा हेडिंग मेरा हो गया और इसके साथ no any data available on web page ये एक साथ आ रहा है क्योंकि मैंने एक हेडिंग के अंदर इसको लिखा हुआ है। ठीक है, यहाँ पे आप देख सकते हो। अब ये वॉइड एलिमेंट को और अच्छे तरीके से समझने के लिए हम लोग यहाँ पे क्या कर सकते हैं, एक पैराग्राफ लिखेंगे, राइट। पैराग्राफ लिखने के लिए मैं यहाँ पे पी पैराग्राफ स्ट्रक्चर इस्तेमाल करता हूँ, पैराग्राफ इस्तेमाल करता हूँ, पैराग्राफ टैग इस्तेमाल करता हूँ और मैं यहाँ पे लिखता हूँ एक मतलब पैराग्राफ। और पैराग्राफ लिखने के लिए मैं अपनी वेबसाइट पे आ गया और वेबसाइट पर मैं कोई मैटर पैराग्राफ मुझे मिल जाएगा। यहाँ पे मैं एक एक बिल्कुल आप ध्यान से समझेंगे सब क्लियर हो जाएगा, डोंट वरी। ये मैंने जस्ट लिखा। अब पैराग्राफ के अंदर ये मैंने पूरा मैटर लिख दिया, बट मैं इतना बड़ा पैराग्राफ नहीं, थोड़ा सा इसको मैं छोटा करता हूँ यहाँ से लेके यहाँ तक। आई थिंक मुझे ठीक है, मैं यहाँ से लेके यहाँ तक चाहता हूँ ये हट जाए, छोटा थोड़ा पैराग्राफ रहे। तो पी से मैंने स्टार्ट किया और पी से मैंने क्लोज किया और यहाँ पे अब मैं दिखाऊँ तो एक पूरा पैराग्राफ यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा है, राइट। अब चलो, अब यहाँ पे मान लिया कि मैं चाहता हूँ आईटी एजुकेशन एंड रिसोर्सेज के बाद हमारा जो एक वॉइड एलिमेंट मैं इस्तेमाल करूँ और यहाँ पे एक लाइन ब्रेक हो जाए, है ना, ये अगली लाइन से दिखना चाहिए। तो हम लोग यहाँ पे आईटी से पहले एक टैग इस्तेमाल करेंगे बी आर और इसको क्लोज कर देंगे। इस टैग को क्लोज करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो वॉइड एलिमेंट में कुछ ऐसे टैग्स हम लोग इस्तेमाल करते हैं या टैग्स जो होते हैं उनको क्लोजिंग टैग की ज़रूरत नहीं पड़ती। इतना लिखने के बाद मैंने कंट्रोल एस किया, सेव कर दिया। मैं यहाँ पे जैसे ही करूँगा आप देखो आईटी हमारा एक नेक्स्ट लाइन में चला गया। अगर मैं ये बी आर हटा दूँ तो जैसे ही मैं सेव करूँगा ये हमारा फिर से एक लाइन में आ जाएगा। ठीक है, तो ये हमारा जो होता है एक वॉइड एलिमेंट का पार्ट आ जाता है।
उसके बाद जैसे ही हम यहाँ पे बी आर के बाद चाहते हैं कि कोई और नया पैराग्राफ लिखने के लिए, तो मैं यहाँ पे एक और स्पेस मैंने दिया, इतना सारा स्पेस दे दिया, और मैं यहाँ पे एक पैराग्राफ और लिखता हूँ, सेकेंड पैरा, मान लिया ऐसे ही मैंने लिखा। अब सेकेंड पैरा को भी मैंने सेव कर दिया, वन मिनट मैंने सेव कर दिया। अभी यहाँ पे आप देख सकते हो, तो ये बहुत स्पेस नहीं, एक लाइन का स्पेस यहाँ पे ये खाली छोड़ रहा है, बाकी सब कुछ वैसे ही है। तो आपको स्पेस लाइन में देने से कोई बहुत ज़्यादा डिफरेंस या बहुत ज़्यादा लाइन गैप नहीं मिल जाएगा। हाँ, अगर आप यहाँ पे लाइन गैप चाहते हो, ढेर सारा मिले या दो तीन बार मिले, तो आप यहाँ पे क्या करो, B R again B R again B R, ये आप इस्तेमाल कर सकते हो। और जैसे ही मैंने इसको सेव करके रिफ्रेश किया, आप देखो इतना गैप आ गया। तो ब्रेक टैग जो होता है ना, ये एक वॉइड एलिमेंट का पार्ट है और ये हमारा यूज़ होता है एज अ लाइन को ब्रेक करने में हेल्प करता है, राइट। उसके बाद यहाँ पे इसके अलावा अगर हम लोग कुछ वॉइड एलिमेंट के बारे में देखें जो कि यूज तो हो रहा है बट उससे रिलेटेड इन्फॉर्मेशन नहीं आती है, हाँ वो पेज के एक्शन को कंप्लीट कर देता है। मान लिया मैं चाहता हूँ यहाँ पे एक लाइन ड्रॉ करना है, इसके बीच में एक लाइन ड्रॉ करना है, है ना, इन दोनों लाइन के बीच में एक पूरा का पूरा हॉरिजेंटल लाइन ड्रॉ करना है। तो मैं ब्रेक लाइन यहाँ से एक हटा देता हूँ और यहाँ पे मैं एक और टैग इस्तेमाल करता हूँ एच आर, एच आर। ये हमारा हॉरिजेंटल लाइन डिवाइड कर देगा, राइट। तो मैं यहाँ पे लिख भी देता हूँ this is for line draw, ठीक है, बस समझने के लिए this is for line draw. ये क्या करेगा, एक लाइन ड्रॉ कर देगा। सेव कर दिया मैंने। अब देखो ये लिख कर भी आएगा, ये मैटर लिख कर आएगा क्योंकि ये मैंने मेंशन कर रखा है बॉडी के अंदर, ठीक है, तो ये लिख कर आएगा क्योंकि किसी टैग के अंदर मैंने नहीं लिखा है। जैसे मैंने रिफ्रेश किया, देखो this is for line draw, और ये मैंने एच आर का इस्तेमाल किया। अब एच आर के साथ ये लिख कर आ रहा है तो इसका मतलब ये मत समझो एच आर के साथ लिख के आ रहा है। मैं जस्ट यहाँ पे इसको हटा दिया, रिफ्रेश किया, लाइन फिर भी हमारा रहेगा, ये लाइन ड्रॉ रहेगा और उसके नीचे हमारा ये दिखा रहा है, ठीक है। तो सेकेंड पैरा का डेटा ऐसे यहाँ पे आ रहा है। तो अभी आपको क्लियर हो गया कि हमारा जो एच आर टैग है, हमारा जो बी आर टैग है, है ना, बोल्ड है, इटैलिक कुछ करके ऐसे, तो ये हमारे वो एलिमेंट्स होते हैं जो कि वॉइड एलिमेंट का पार्ट होते हैं। अब हम लोग यहाँ पे एज अ ब्लॉक एलिमेंट के बारे में देखें। ब्लॉक एलिमेंट ऑलरेडी यहाँ पे देख रहे हो ना, एक पैराग्राफ आपने ये लिखा हुआ है और सेकेंड पैराग्राफ आपने ये लिखा हुआ है, दोनों के बीच में ब्लॉक है। ये हमारा एक पैराग्राफ है, ये सेकेंड पैराग्राफ है। अगर मैं एक और पैराग्राफ यहाँ पे लिखता हूँ, मैं लिख देता हूँ जैसे कोई भी एक पैराग्राफ लाइक पी और enter, this is third पैराग्राफ, राइट। स्पेलिंग देख लेना आप लोग। सेव कर दिया तो ये हमारा एक थर्ड पैराग्राफ हो गया। एक ब्लॉक यहाँ पे मिला है, मीन्स ब्लॉक एलिमेंट ऐसे एलिमेंट्स होते हैं, है ना। मैं यहाँ पे इसको मेंशन कर दूँ, ठीक है, एज इट इज़ रहने देते हैं। अगर मैं हैश लिख कर करता हूँ, नहीं नहीं, ठीक है, तो ये हमारा ब्लॉक एलिमेंट का एक पार्ट हो जाएगा। इसके अलावा एक और ब्लॉक मुझे जाना है तो मैं यहाँ पे पी लिखूँगा, सेव कर दूँगा, दिस इज़ फोर्थ ब्लॉक, ठीक है। तो पी जो है ना, पैराग्राफ जो है, ये हमारा एक ब्लॉक रिप्रेजेंट कर रहा है। अगर मैं इसको सेव करके दोबारा से यहाँ पे रिफ्रेश करूँगा तो एक और ब्लॉक हमें यहाँ पे कंट्रोल एस किया, यहाँ पे सेव किया, एक और ब्लॉक आ जाएगा। तो फोर्थ ब्लॉक, हर एक लाइन को एक नए ब्लॉक में ये लिख रहा है। तो जो ये पी है ये एक ब्लॉक टाइप के एलिमेंट का पार्ट आपका हो जाएगा। इसके अलावा डिवीज़न भी है, बट डिवीज़न में जो ये लाइन स्पेस इतना है ना, उतना नहीं आपको देखने को मिलेगा, वो बिल्कुल सटे हुए लाइन के साथ ये एक ब्लॉक एलिमेंट अवॉइड ऐड करता है, राइट। तो यहाँ पे मैं डिवीज़न टैग इस्तेमाल कर देता हूँ, D I V and D I V जैसे ही आप यहाँ पे इस्तेमाल करेंगे, एंटर करेंगे, क्लोजिंग टैग भी आ जाएगा। और यहाँ पे जो मैटर आप लिखना चाहते हो, this is for division elements, okay, division elements for block elements, ठीक है। ऐसे मैंने बस लिख दिया, ये ब्लॉक टाइप का एलिमेंट ये भी है। अब मैंने डिवीज़न लिखा और इसके साथ ये लिखा, और एक और मैं डिवीज़न यहाँ पे लिख देता हूँ डी आई वी, और यहाँ पे मैं एंटर करता हूँ, this is second div tags, right, information. Just save किया। अब मैंने जैसे ही इसको लिखा, आप देख सकते हो यहाँ पे ये भी हमारा एक ब्लॉक है। मतलब ब्लॉक में क्या हो रहा है कि एक लाइन जब यहाँ पे लिख रहे हो आप, जब कंप्लीट हो रहा है इसका मैटर, तो इसके आगे की पूरी लाइन को वो कवर कर ले रहा है, पूरा मतलब विड्थ को कवर कर ले रहा है ये हंड्रेड परसेंट, और उसके बाद आगे ये नए लाइन को लिख रहा है नए ब्लॉक में, ठीक है। तो पैराग्राफ में आप हर एक लाइन का एक ब्लॉक देखने को मिल रहा है। डिवीज़न में भी ऐसे ही कुछ मिल रहा है हमें, लाइक यहाँ पे this is for division elements for block element and this is second division tag, तो ये मैंने लिखा हुआ है और दोनों के बीच में ये डिटेल है, राइट। तो इस तरीके से हम लोग डिव एलिमेंट्स का इस्तेमाल करते हैं। और भी एलिमेंट्स हैं बहुत सारे, ऊपर मैंने काउंट करवाया बट ये दोनों कवर नहीं किया था। बाकी इमेज सोर्स, पैराग्राफ, बाकी सारे हेडिंग और ये सब कवर किया था। इसके अलावा हम लोग यहाँ पे इनलाइन एलिमेंट देख लें। इनलाइन एलिमेंट में ये होता है कि मुझे कोई मैटर लिखना है और अगली लाइन जो शुरू करना है वो उसी के साथ कंटिन्यू हो जाए, तो ये हमारा इनलाइन एलिमेंट का एक पार्ट होता है। तो मैं जस्ट यहाँ पे नीचे आ जाता हूँ और यहाँ पे मैं एक मतलब कि इनलाइन के लिए इस्तेमाल करता हूँ। मैं सबसे पहले यहाँ पे एक लिंक ओपन कर देता हूँ और यहाँ पे H T T P S colon और स्लैश स्लैश मैं वेबसाइट का प्रॉपर यू आर एल ले लूँ। फॉर एग्जांपल के लिए ये हमारी वेबसाइट का प्रॉपर यू आर एल है, ये हमारे पास हो गया। उसके बाद मैं यहाँ पे कोई मैटर लिखता हूँ, ठीक है, या मैंने सिंपल इसको या इस एंकर टैग को माई वेबसाइट और उसके बाद मैंने इसको कर दिया क्लोज, सेव किया और जब मैं पेज पर आकर रिफ्रेश किया तो माई वेबसाइट और उस पर क्लिक करने पे मेरा मूव भी हो रहा है, ठीक है। तो मुझे ये नहीं दिखाना है, बस मुझे ये, अच्छा इसके बीच में मुझे एक ब्रेक लाइन भी चाहिए, ठीक है। तो मैं यहाँ पे क्या करूँगा, लाइक बी आर टैग का इस्तेमाल वंस अगेन, तो थोड़ा सा स्पेस मुझे मिल जाए यहाँ पे, सेव किया। अब देखो यहाँ पे अब समझ में आ रहा है, ये हमारा सेकेंड इनलाइन टैग का पार्ट है। मैंने यहाँ पे मैटर लिखा और ये सारी चीज़ें हो गई। अब मैं यहाँ पे लिखना चाहता हूँ hello this is for inline elements, right, और मैंने सेव किया तो ये हमारा एक नई लाइन में नहीं लिख के आएगा, ये हमारा जस्ट इसी के आगे कंटिन्यू हो जाएगा, जैसे ये आप देख सकते हो, हो गया। तो ये हमारा पॉइंट इधर हो जाता है, ओके। और इवन देन मुझे आ, कोई भी अपडेट यहाँ पे चाहिए, मान लिया कि यहाँ पे मैं एक जस्ट ठीक है इतना मेरा ओके हो गया और मेरा इनलाइन मीन्स इसी के साथ कंटिन्यू हो रहा है। और अगर मैं इनलाइन के लिए एक लेबल टैग भी इस्तेमाल करूँ तो भी वो हमारा इसी का पार्ट होगा। और इसके लिए हम लोग यहाँ पे L A B E L label use करेंगे और इसको क्लोज़ करेंगे, एंटर करेंगे और जो भी हम लोग यहाँ पे लेबल के अंदर लिखना चाहते हैं लिख सकते हैं। जैसे this is also for inline Elements, right right, ये हमारा हो गया। और जैसे मैंने इसको भी सेव किया, आप इधर देख सकते हो हमारा उसी के आगे कंटिन्यू हो गया, ठीक है। ये डिवीज़न अलग कोई लाइन नहीं ड्रॉ कर दिया यहाँ, सॉरी लेबल लेबल कोई अलग लाइन नहीं ड्रॉ किया, ये भी हमारा उसी लाइन के साथ कंटिन्यू कर रहा है। This is also for inline elements, जो कि मैंने यहाँ पे मेंशन किया है, ये अलग लाइन में। हालांकि यहाँ पे आप देख सकते हो ये हमारा एक अलग टैग है, ये हमारा एक अलग टैग है, बट उसी के साथ कंटिन्यू कर रहा है, राइट। अगर मैं यहाँ पे एक और छोटा सा इंफॉर्मेशन लिख दूँ लाइक बी, और बी क्यों मैं इस्तेमाल कर रहा हूँ, वन मिनट, ये क्लिक हियर, ऐसा मैंने लिखा और मैंने यहाँ पे सेव किया। अब देखो यहाँ पे click here, this is the website. B मैंने इस्तेमाल किया ब्लॉक के लिए, राइट, सॉरी बोल्ड के लिए। तो बोल्ड में थोड़ा सा ये दिख रहा है और यहाँ पे हमारा वेबसाइट है और यहाँ पे ये कुछ इन्फॉर्मेशन है। मीन्स ये सारे कंटेंट जो आप देख रहे हो ना, एलिमेंट्स देख रहे हो, यूज़ करना, इमेज सोर्स देख रहे हो, बाकी सारी चीज़ें मैंने प्रीवियस वीडियो में मैं कवर करता आ रहा हूँ। तो जो चीज़ें कवर नहीं है वो आगे चलते हुए कवर होती रहेंगी। तो ये सब हो गया। तो इस तरीके से आप अपने एलिमेंट्स वगैरह अपने वेबसाइट को एक अच्छी वेबसाइट डिज़ाइन करने में हेल्प कर सकते हो। इवन देन आपने बस एक लाइन लिखना स्टार्ट किया था और अब आप बहुत सारी चीज़ें लिख सकते हो। इवन देन मैंने काफ़ी प्रोजेक्ट हैंडल करवा दिया। सेक्शन टैग यहाँ पे आपने देखा, इसके अलावा यहाँ पे नेविगेशन लिंक है, इसके अलावा यहाँ पे फर्स्ट कोड राइट किया, मेटा टैग राइट किया, हेडिंग वगैरह के बारे में, हेडिंग के बारे में, आ, यहाँ पे कुछ H T M L five code का डिटेल देखा, एलिमेंट्स के बारे में देखा, एंड डेमो कोड यहाँ पे है, आई थिंक ये एट्रीब्यूट यहाँ पे आपने देखा। अब ये, ये लास्ट अभी जो चल रही वीडियो सीरीज है वो है एलिमेंट्स के बारे में यहाँ पे आप देख रहे हो, राइट। तो काफ़ी चीज़ें आप यहाँ पे कवर कर रहे हो। गाइस वीडियो कैसी लग रही है कमेंट सेक्शन में मेंशन करें एंड मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.